अगर आपका खाता Union Bank Of India में है तो आपके पास इस प्रकार का एसएमएस जरूर प्राप्त हुआ होगा। Dear customer, lien of R S seventeen rupees seventy paise has been marked in your account due to lien for general service charges on 26 November 2023, Union Bank of India. और इस एसएमएस के प्राप्त होने के बाद आप अपने खाते से किसी भी प्रकार का ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हैं। तो आज के इस video में हम जानेंगे कि इस एसएमएस का क्या मतलब है और lien for general service charges क्या होता है। मान लीजिए आपका खाता किसी भी bank में हो और bank आपको आपके अकाउंट पे बहुत सारे services प्राप्त कराती है, जैसे कि डेबिट कार्ड सर्विस या एसएमएस सर्विस या इंटरनेट बैंकिंग सर्विस। और इन services के बदले में आपसे एक अमाउंट चार्ज करती है, जिस अमाउंट को हम कहते हैं General Service Charges. और यह जो General Service Charges है, यह एक फिक्स अमाउंट है कि इतने ड्यूरेशन तक अगर आप इस services का लाभ लेते हैं तब आपको इतना पैसा as a general service charges के फॉर्म में bank को देना पड़ेगा। नेक्स्ट, अगर आपका खाता Union Bank Of India में है तो जो Union Bank Of India का एसएमएस चार्ज है वह इस प्रकार है कि चार महीने का आपका जो एसएमएस चार्ज का अमाउंट है वह पंद्रह रुपया प्लस अट्ठारह परसेंट जीएसटी, जिसे आप कैलकुलेट करेंगे तो टोटल सत्रह रुपया सत्तर पैसा आपका एसएमएस चार्ज होगा आपके अकाउंट पर, वह भी केवल चार महीने के लिए। अब आप देख सकते हैं कि जो सत्रह रुपया सत्तर पैसा मार्क किया गया है मेरे अकाउंट पर as a lien for general service charges के रूप में, वह एसएमएस चार्ज के लिए दिया है। और मेरे अकाउंट का बैलेंस सत्रह रुपया सत्तर पैसे से कम है, इसीलिए मेरे अकाउंट के बैलेंस को लीन कर दिया गया है। जिसके बाद मैं अपने अकाउंट में जो भी बैलेंस है दस रुपया पाँच रुपया, उसे मैं किसी के पास ट्रांसफ़र नहीं कर पाऊंगा जब तक मैं यह सत्रह रुपया सत्तर पैसे अपने अकाउंट से कटवा ना दूं, तब तक मैं किसी के पास किसी भी प्रकार का अमाउंट नहीं भेज पाऊंगा। और अगर आपके पास कोई पैसा भेजता भी है तो ये जो सत्रह रुपया सत्तर पैसा है वह आपके अकाउंट से कट जाएगा। उसके बाद जो आपका अकाउंट का बैलेंस है वह पॉजिटिव में आ जाएगा, जिसके बाद आप इजीली किसी के भी पास भेज सकते हैं। नेक्स्ट हम जानेंगे कि कैसे हम इस लीन अमाउंट को चेक करेंगे अपने Union Bank Of India का जो मोबाइल एप्लीकेशन है। इसके लिए सबसे पहले हम अपना Union bank of India का जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेंगे। नेक्स्ट हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन का जो पिन है उसे आप फिल कर सकते हैं या फिर अपने बायोमेट्रिक से ऑथेंटिकेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अब आप देख सकते हैं कि आपके इस एप्लीकेशन का होम स्क्रीन ओपन हो गया। नेक्स्ट अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया है सेविंग। अब हम इसे क्लिक करेंगे और यहाँ पर डाउन साइड स्क्रॉल करेंगे तो आप इजीली देख सकते हैं कि यहाँ पर दिया हुआ है Lien Details. अब हम इसे क्लिक करेंगे। अब आप इजीली यहीं से अपने Union Bank Of India के अकाउंट के लिए Lien Details चेक कर सकते हैं। कितनी बार ऐसा हुआ है कि आपके अकाउंट का बैलेंस कम हो और जो General Service Charges allot किए गए होंगे आपके अकाउंट पे वह ज़्यादा हो। जब ऐसा कंडीशन क्रिएट होगा तभी आपके अकाउंट में लीन का मार्क किया जाएगा, जिसके बाद आप किसी के पास पैसा नहीं भेज पाएंगे जब तक आप उस अमाउंट को क्लियर नहीं कर लेते हैं। एट लास्ट अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। So thanks for watching this video.